अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि आप लोग अपना Discord बना सकते हो, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में, यकीन नहीं होता तो आज के इस वीडियो में हम लोग वही करने वाले हैं। आपको पाँच मिनट में बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपना Discord बना सकते हो बिना ज्यादा कोड लिखे। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, देखते हैं कि कैसे किया जाएगा ये। Let's get started. सो मैं इस वीडियो में इस्तेमाल करने वाला हूँ Linode को, और अगर आप लोग भी ट्राई आउट करना चाहते हैं Linode को तो अगर डिस्क्रिप्शन के लिंक को आप लोग फॉलो करते हैं तो आप लोगों को हंड्रेड डॉलर्स क्रेडिट मिलेगा Linode में साठ दिन के लिए, जो कि सफिशिएंट है ट्राई आउट करने के लिए और फॉलो अलोंग करने के लिए। तो आप लोग जो है Linode को यूज़ कर सकते हो एब्सोल्युटली फॉर फ्री अगर आप लोग डिस्क्रिप्शन का लिंक यूज़ करते हो। अब मैं यहाँ पर जल्दी से क्रिएट Linode पर क्लिक करूँगा। अपने Linode अकाउंट में बेसिकली लॉगिन हो चुका हूँ मैं, और ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, मार्केट प्लेस पे आऊँगा और यहाँ पर लिखूँगा Rocket Chat. Yes, you heard that right, Rocket.Chat. और यही ऐप है जो कि मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ और इस ऐप के थ्रू ही मैं बनाने वाला हूँ Discord. ठीक है, तो मैं यहाँ पर कोई कोड वगैरह नहीं लिखने वाला हूँ Discord को इस्तेमाल करने के लिए, बनाने के लिए, बल्कि मैं यूज़ करने वाला हूँ एक ओपन सोर्स वर्जन जिसका नाम है Rocket.Chat. और ये Rocket.Chat काफ़ी कमाल का है, आप लोग को भी पता चलने वाला है अभी कि कितना धमाकेदार प्रोडक्ट है ये। तो देखता हूँ मैं यहाँ पर जल्दी से, एक के कह रहा है कि भाई limited pseudo user will be created for the Linode. अब ये कह रहा है कि भाई एक स्यूडो यूज़र बना लो, तो मैं कहता हूँ कि भाई देखो ऐसा है, रूट के नाम से बना लो, और uh, ये जो पासवर्ड है ये मैंने डाल दिया है यहाँ पर। फिर इसके बाद एक Linode API token, क्योंकि भाई आपका जो डोमेन वगैरह है वो यूज़ इसको करना पड़ेगा। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर सब डोमेन में चैट लिखता हूँ और डोमेन में लिखता हूँ my text utils dot com. ठीक है, अब आप लोग कहोगे कि यार ये API टोकन क्या है, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करके API टोकन्स में जा सकते हो और एक नया API टोकन बना लेना, और आप इसको डेफिनेटली रिवोक ज़रूर कर लेना। मैं इस वीडियो के बाद जो भी यहाँ पर एक पर्सनल एक्सेस टोकन बनाऊंगा वो मैं रिवोक कर लूँगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लेबल में लिखने वाला हूँ Rocket.Chat, और यहाँ पर एक्सपायरी सिक्स मंथ की दे दी, हालांकि मैं इसको डिलीट कर लूँगा उससे पहले ही। और यहाँ पर इसको कॉपी करके I have saved my personal token में आकर मैं यहाँ पर अपना जो टोकन है वो पेस्ट कर दूंगा। तो ये मेरा Linode API personal token है। ये क्यों हमें रिक्वायर्ड हुआ, क्योंकि मैं my text utils dot com domain use करना चाहता हूँ, जिसका जो नेम सर्वर है वो मैंने Linode में पॉइंट आउट किया हुआ है। अब ये प्रोसेस किस तरह से करनी है ये भी मैं आप लोग को जल्दी से बता देता हूँ। अगर आप लोग GoDaddy में है या फिर Namecheap में या कहीं पर भी आपका डोमेन है, आप लोग क्या कर सकते हो कि my text utils dot com जैसे कि मेरे पास था, मैंने यहाँ पर ऐड किया, क्रिएट डोमेन में क्लिक करके my text utils dot com add किया, और अपने जहाँ पर मैंने डोमेन मैनेजर था मेरा, जहाँ पर मैंने डोमेन ख़रीदा था, मैंने GoDaddy में ख़रीदा था, वहाँ पर मैंने नेम सर्वर ये सेट कर दिए। ठीक है, अब आप लोग गूगल कर सकते हो how to set name server. Linode के नेम सर्वर पे आप सेट कर दो अपने GoDaddy के डोमेन के नेम सर्वर को। बहुत ही fairly simple and straightforward process है। आपने एक बार ये चीज़ कर दी तो होता क्या है कि सारा कंट्रोल आपके डोमेन का Linode के हाथ में आ जाता है, ठीक है। तो मैं जल्दी से क्या करता हूँ कि एक रीजन जो है वो सेलेक्ट करता हूँ। मैं यहाँ पर मुंबई कर रहा हूँ सेलेक्ट, और मैं डेडिकेटेड सिक्सटीन जी बी यूज़ करूँगा। आप लोग नैनोड भी यूज़ कर सकते हो, पाँच डॉलर में भी काम हो जाएगा, ठीक है। पर डेफिनेट सी बात है, जितना बड़ा आप लोग सर्वर यूज़ करोगे, जितना गुड़ डालोगे चाय में, चाय उतनी मीठी बन के आएगी, ठीक है। तो मैंने थोड़ा सा गुड़ ज़्यादा डाल दिया अपनी चाय में। आप चाहो तो थोड़े से गुड़ की चाय का, चाय में डाल के भी चाय का आनंद ले सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने रूट पासवर्ड और ये सब चीज़ें फिल करके जल्दी से मैं यहाँ पर क्रिएट Linode पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं वेट कर रहा हूँ और मैं जल्दी से क्या करूँगा ना, अपना ये जो पासवर्ड है इसको कॉपी कर लूँगा और इसके प्रोविजनिंग का इंतज़ार करूँगा, ठीक है। तो मैं इसकी प्रोविजनिंग का इंतज़ार करूँगा, थोड़ा टाइम लेता है, थोड़ा नहीं फेयरली काफ़ी टाइम लेता है ये इंस्टॉल होने में। और ये एक बार इंस्टॉल हो जाएगा ना, इसके बाद फिर मैं वापस आता हूँ। जितनी देर में ये इंस्टॉल हो रहा है ना, मैं आप लोग को बताता हूँ कि किस तरह से आपका डोमेन जो है वो आप लोग Linode के कब्जे में दे सकते हो, यानी कि किस तरह से नेम सर्वर्स आप लोग पॉइंट कर सकते हो Linode की तरफ, ठीक है। तो मैं ये चीज़ आप लोग को जल्दी से दिखा देता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जल्दी से आप लोग को गूगल पे लेकर चलूँगा और यहाँ पर हम लोग सर्च करेंगे GoDaddy how to point name server, name server, ठीक है। पॉइंट, पॉइंट यार, प्रिंट नहीं, पॉइंट, ठीक है। अब देखो यहाँ पर GoDaddy में आप लोग कैसे अपने नेम सर्वर एडिट कर सकते हो, इन्होंने यहाँ पर बताया हुआ है, ठीक है। तो आप क्या करो कि अपने डोमेन में जाकर आपने करना क्या है, जो नेम सर्वर्स हैं वो आप I use my own name server पे क्लिक करो। आप ये वाली जो गाइड है इसको पढ़ लेना, क्योंकि मैंने भी GoDaddy में ही अपना डोमेन खरीदा था और इसको फिर Linode में ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र नहीं कहूँगा, मैंने अपना जो कंट्रोल है वो Linode को दे दिया। डोमेन अभी भी GoDaddy में ही है, बस ये कि कंट्रोल मैंने Linode में ले लिया है उसका, ठीक है। तो वेट करेंगे आ, हम लोग इसके प्रोविजन होने का भी। देखो रनिंग लिख कर आ रहा है, लेकिन इसका लिस्ट कंसोल एक्सेस करूँगा ना मैं, तब आप लोग देखना यहाँ पर क्या होगा। तो लिस्ट कंसोल बेसिकली बताता है आपकी मशीन में क्या चल रहा है। ये अभी भी देखो बहुत कुछ इंस्टॉल कर रहा है और ये काफ़ी टाइम लेने वाला है, काफ़ी टाइम लेने वाला है। तो मैं तो कहता हूँ कि भाई इसको टाइम दो, ये जो कर रहा है इसको करने दो, इसको इसके हाल में छोड़ दो, कम से कम आधे घंटे के लिए भी छोड़ दो यार। वैसे आधा घंटा लेने वाला नहीं है, और अगर आपने, लेकिन हाँ नैनोड वगैरह यूज़ करोगे तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा क्योंकि रिसोर्सेज कम होंगी, सीपीयू कम होगा, तो उस हिसाब से देख लेना आप लोग। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको fairly good amount of time देता हूँ और यहाँ पर ये मुझे बता देगा जब सब कुछ हो जाएगा। ये लॉगिन का एक यहाँ पर लॉगिन यूज़र नेम और ये सब लिख कर आने लग जाएगा यहाँ पर, तब मैं समझ जाऊँगा कि इंस्टॉल हो गया। तो मैं इसके इंस्टॉल होने का वेट करता हूँ और फिर उसके बाद वापस आऊँगा। सो यार ये अभी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है इसका इंस्टॉलेशन। सो मैं अब जाऊँगा chat dot my tech tutorials dot com पर, और यहाँ पर ये करने के बाद मैं क्या करूँगा कि आ, यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख सकते हो, मैं फुल नेम डालूंगा, यूज़र नेम में भी मैं हैरी डालता हूँ और पासवर्ड में भी मैं यही डालता हूँ, हैरी का पासवर्ड, और यहाँ पर Harry at CodeWithHarry dot com डालता हूँ और मैं यहाँ पर नेक्स्ट कर दूँगा। फिर इसके बाद ऑर्गेनाइजेशन नेम में भी मैं हैरी डाल दूँगा और यहाँ पर इसको कम्युनिटी कर दूँगा और इसको मैं एजुकेशन कर दूँगा, इसको मैं कर दूँगा one to ten people, country में इंडिया, और इसके बाद मैं नेक्स्ट कर दूँगा इसको, फिर I agree करके मैं रजिस्टर कर दूँगा, ठीक है। तो ये जो नोटिफिकेशन की आवाज़ आपको आई है, Rocket.Chat की नोटिफिकेशन की आवाज़ थी, ठीक है। अब ये कह रहा है भाई अवेटिंग कन्फर्मेशन, कह रहा है भाई अपनी ईमेल पे जाओ और जो है काम छत्तीस करके आओ। तो मैं ईमेल पे जाता हूँ और काम छत्तीस करके आता हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो मेरे पास एक ईमेल आया हुआ है, मैं वेरीफाई रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करूँगा और उसके बाद ईमेल कंफर्म, वाओ ऑसम। अब ये कह रहा है कि भाई आपका ईमेल कंफर्म हो गया, ऑटोमेटिकली इसने मुझे रीडायरेक्ट कर दिया यहाँ पर। अब जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैं जनरल चैनल में जा सकता हूँ, मैं हे लिख सकता हूँ और काफ़ी चीज़ें कर सकता हूँ। कोई भी इंसान आ सकता है यहाँ पर, chat dot my text utils dot com पर जा सकता है और आप जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर क्रिएट एन अकाउंट कर सकता है वो। जैसे मान लो मैं यहाँ पर हैरी करता हूँ, ईमेल में मैं अ, मान लो कोई और ईमेल मैं यूज़ करना चाहता हूँ, किसी और ईमेल से अकाउंट में बनाऊँगा। यहाँ पर यूज़र नेम में मैं हैरी टू कर दूँगा, पासवर्ड सेम रखूँगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, एक दूसरा ईमेल यूज़ करूँगा। अ, एक काम करता हूँ, इसको हैरी प्लस वन कर देता हूँ। ये एक जीमेल की ट्रिक होती है, मुझे पता नहीं है काम करेगी कि नहीं। जब आप प्लस लगा देते हो ना यहाँ पर, तो आपका जो ईमेल है वो as a different email treat किया जाएगा, लेकिन हैरी प्लस वन को जीमेल जो है इग्नोर करता है प्लस के बाद के कंटेंट को, तो ये मेरे जीमेल पर डिलीवर हो जाएगा मेल। अब मुझे ये नहीं पता कि ये, अ, मुझे अलाउ करेगा कि नहीं करेगा। अब देख सकते हो आप लोग, ये हैरी टू ने ज्वाइन कर लिया है चैनल। अब मैं कहूँगा hey how are you doing. अब आप देखो यहाँ पर हाउ आर यू डूइंग आ गया और यहाँ पर नोटिफिकेशन आई इसकी, और मैं यहाँ पर लिखूँगा I am good. तो इस तरह से चैट वगैरह की जा सकती है, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, कई चीज़ें हैं, इनको एक्सप्लोर कर सकते हैं यार। देखो अब जहाँ बात रही आ, इन सब फीचर्स की, इनको आप लोग ज़रूर एक्सप्लोर करना। जैसे कि Discord में फ़ीचर्स होते हैं, वैसे ही इसमें भी बहुत सारे जो है फ़ीचर्स होते हैं। अब आप अगर मार्केट प्लेस पे जाओगे ना यहाँ से, तो आपको ना ऐप्स दिखेंगी यहाँ पर, ठीक है। तो होता क्या है ना कि अगर आप लोगों को ऑडियो कॉल वगैरह करनी है तो आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी पड़ती है, और मैं आपको बताता हूँ उस ऐप का क्या नाम है। उसका नाम है जिट्सी। अब देखो इनका एंटरप्राइज प्लान भी है, ठीक है, इनको भी पैसे कमाने हैं भाई, लेकिन फ्री में भी इन्होंने काफ़ी अच्छी ऑफरिंग दे रखी है इस बात के लिए, तो यार इनको पूरी रिस्पेक्ट है। तो जिट्सी पे मैं क्लिक करूँगा, कहाँ गई जिट्सी, इस पर क्लिक करूँगा और इंस्टॉल कर लूँगा इसको, ठीक है।
अभी कह रहा है मार्केट प्लेस लॉगिन रिक्वायर्ड, तो मैं लॉगिन कर लूँगा। Log in to Rocket.Chat। अभी कह रहा है भाई अपना ईमेल बताओ, सेंड लॉगिन लिंक, और इन्होंने लॉगिन लिंक मुझे ईमेल किया है, तो मैं जल्दी से जो है इसको इनकी ईमेल, अपना ईमेल चेक करता हूँ। अब यहाँ पर इन्होंने कहा है here's your log in link, sign in कर दूँगा मैं यहाँ से, ठीक है। अब मैं देखता हूँ यहाँ पर कि क्या रहता है सीन, ठीक है। ऑथराइज़ करूँगा इसको मैं, और मुझे बेसिकली जिट्सी को इंस्टॉल करना है ताकि मैं ऑडियो कॉल्स कर सकूँ। अभी दोबारा इस पर लॉगिन पे क्लिक करना पड़ता है और ऑथराइज़ पे क्लिक करना पड़ता है, और उसके बाद हमारा काम हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जिट्सी जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा अभी। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कनेक्टिविटी सर्विसेज, इसमें मैं अब क्या करूँगा कि आ जाऊँगा दोबारा से यहाँ पर, बैक आ जाऊँगा, और यहाँ पर आप लोग देखो कि अब मैं ऑडियो कॉल भी कर सकता हूँ। जैसे मान लो मैंने यहाँ पर क्लिक किया और ये कह रहा है missing configuration and app needs to be installed और कॉन्फ़िगर। अब जिट्सी को हमें यहाँ पर जो है डिफ़ॉल्ट प्रोवाइडर यहाँ पर एम्प्टी है अभी, तो मैं ये देखता हूँ कि यार मेरी ऐप इंस्टॉल हुई कि नहीं हुई। इंस्टॉल पे जाऊँगा तो जिट्सी इंस्टॉल होनी चाहिए, लेकिन जिट्सी इंस्टॉल नहीं हुई है, तो मैं देखता हूँ यार जिट्सी को इंस्टॉल करता हूँ। अभी मैंने सिर्फ मार्केट प्लेस लॉगिन किया, अभी तक इंस्टॉल हुई नहीं है जिट्सी, अब हो जाएगी इंस्टॉल, ठीक है। तो ये जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगी उसके बाद मैं इसको गेट पे क्लिक करूँगा, टिक करने के बाद तो वेट करता हूँ इसके कंप्लीट हो जाने का, और उसके बाद मैं ऑडियो कॉल्स कर पाऊँगा। तो देखो जिट्सी इंस्टॉल लिख कर आ गया, हो गई जिट्सी इंस्टॉल, ठीक है। अभी देखो इंस्टॉल लिख कर आ गया यहाँ पर। अब मैं क्या करता हूँ, जाता हूँ वापस यहाँ पर और अब मैं कॉलिंग करने का ट्राई करता हूँ। तो मैं यहाँ पर स्टार्ट कॉल पे क्लिक करूँगा और ये कॉल स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अब ये मेरा माइक्रोफोन यूज़ करेगा और जैसे मान लो मैंने अलाउ भी कर दिया अगर यहाँ पर। अ, अब मैं क्या करूँगा, अब ये कह रहा है मुझसे कि भाई, अ, अपनी क्रोम एक्सटेंशन जो है वो इंस्टॉल कर लो। तो यार कई चीज़ें हैं जो कि की जा सकती हैं इस पर। अब देखो यहाँ पर मैं एक दूसरा इंसान भी जो है कॉल ज्वाइन कर सकता है, और जब ये दूसरा इंसान कॉल ज्वाइन करेगा तो यहाँ पर भी दिखना चाहिए। फिर इसको मैं अलाउ कर देता हूँ। तो ये देखो अभी क्या हो रहा है कि ये कॉल लगा दी है मैंने, मैं म्यूट करता हूँ उनको, यहाँ से म्यूट किया और बहुत अजीब लग रहा है मेरे को। अरे फंस गया था यार मैं, मैंने दोनों म्यूट किए। अब म्यूट करने के बाद ये देखो मुझसे कह भी रहा है trying to speak you are muted. तो काफ़ी बढ़िया ऐप है यार ये। मैं इसको यहाँ से बंद कर देता हूँ और यहाँ पर जो है इसको भी बंद कर देता हूँ। तो इस तरह से जो है आप लोग यूज़ कर सकते हो इसको। इसके बहुत सारे फीचर्स हैं कि आप एक्सप्लोर कर सकते हो। मार्केट प्लेस की ऐप्स हैं उनको यूज़ कर सकते हो। इसको अगर आप लोग बनाना चाहते हो तो एक अच्छे सर्वर पे ही होस्ट करना, अगर नंबर ऑफ़ यूज़र्स आपके ज़्यादा हैं तो। क्योंकि यार अगर आप लोग चाहते हो कि बहुत सारे यूज़र्स इसको यूज़ कर पाएँ तो देखो कंप्यूट तो लगेगा, लेकिन आई गॉट यू कवर्ड. आप डिस्क्रिप्शन का जो लिंक है उसको यूज़ करके हंड्रेड डॉलर्स साठ दिन के लिए फ्री में Linode के प्राप्त कर सकते हो और उससे आप लोग उसको ट्राई आउट कर सकते हो। तो एक काफ़ी फन प्रोजेक्ट होने वाला है ये, अगर आप लोग उसको ट्राई करोगे और अपने दोस्तों के साथ बातचीतें कर सकते हो आप लोग, ठीक है। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.